तो hello guys, welcome to my YouTube channel. और आज की इस वीडियो में फ्रेंड्स मैं आपको बताने वाला हूं कि किस तरह से आप जो है एटीएम कार्ड को एक्टिवेट कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको भी मिला है नया एटीएम कार्ड और आप जो है बैंक जाना नहीं चाहते हैं, आप घर बैठे अपना जो है एटीएम कार्ड को एक्टिवेट करना चाहते हैं तो फ्रेंड्स इस वीडियो को देखिए। इस वीडियो में फ्रेंड्स पूरा प्रोसेस बताया गया है कि किस तरह से आप जो है एटीएम कार्ड को एक्टिवेट कर सकते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आपको एटीएम कार्ड को एक्टिवेट करने के लिए एसबीआई जो एसबीआई का योनो एप्लीकेशन है, एसबीआई योनो को ओपन कर लेना है। दोस्तों ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको जो है लॉगिन हो जाना है। लॉगिन करने के लिए आप जो है यहाँ पर एम पिन का यूज कर सकते हो या तो यूजर आईडी और पासवर्ड का भी यहाँ पर यूज कर सकते हो, ठीक है। तो लॉगिन होने के बाद फ्रेंड्स आपके सामने कुछ जो है यहाँ पर इस तरह से इंटरफेस आपको देखने को मिलेंगे। तो आपको करना क्या होगा कि ऊपर में देखिए लेफ्ट साइड में थ्री लाइन्स का एक ऑप्शन है, आपको फ्रेंड्स इस थ्री लाइन वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए सबसे नीचे सेकंड नंबर पर देखिए सर्विस रिक्वेस्ट का एक ऑप्शन आता है, आपको इस पर क्लिक करना है। सर्विस रिक्वेस्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए सबसे ऊपर में यहाँ पर प्रोफाइल का ऑप्शन है, सेटिंग का ऑप्शन है। इसके बाद यहाँ पर पेंडिंग रिक्वेस्ट का ऑप्शन है और यहाँ पर देखिए एटीएम और डेबिट कार्ड का ऑप्शन है। तो आपको यहाँ पर एटीएम और डेबिट कार्ड वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। तो आप यहाँ पर जैसे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको जो है प्रोफाइल पासवर्ड मांगा जाता है, ठीक है। तो आप जो भी प्रोफाइल पासवर्ड बनाए हैं तो वो प्रोफाइल पासवर्ड यहाँ पर आप टाइप कर देंगे, ठीक है। और अगर आप प्रोफाइल पासवर्ड भूल चुके हो तो यहाँ पर देखिए फॉरगॉट प्रोफाइल पासवर्ड पर क्लिक क्लिक करके जो है यहाँ से आप प्रोफाइल पासवर्ड को प्राप्त कर सकते हो। तो यहाँ पर जो मैं अपना प्रोफाइल पासवर्ड दे देता हूँ। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए ब्लॉक कार्ड और यहाँ पर मैनेज कार्ड और यहाँ पर रिक्वेस्ट न्यू रिप्लेसमेंट कार्ड का ऑप्शन आता है और नीचे देखिए यहाँ पर जो है एक्टिवेट कार्ड का ऑप्शन आता है। आपको सिर्फ एक्टिवेट कार्ड वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है फ्रेंड्स। इसके बाद यहाँ पर जो है आपको बैंक को सेलेक्ट करना है, तो यहाँ पर मैं बैंक को सेलेक्ट कर लेता हूँ। <clears throat> और बैंक को सेलेक्ट करने के बाद नीचे जो है इंटर कार्ड नंबर, तो आपका एटीएम कार्ड में जो भी सोलह डिजिट का कार्ड नंबर होता है वो कार्ड नंबर यहाँ पर आपको टाइप करना है। तो आपको यहाँ पर नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर जो है आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगा, तो ओटीपी को आपको दोस्तों यहाँ पर जो है फिलअप करना है, ठीक है। इसके बाद आपको सबमिट वाले बटन पर क्लिक करना है और सबमिट वाले बटन पर क्लिक करते ही फ्रेंड्स आपका जो है एटीएम कार्ड यहाँ से जो है एक्टिवेट हो जाता है। और यहाँ पर देखिए लिखा भी आ चुका है कॉन्ग्रेचुलेसन, आपका जो है एटीएम कार्ड जो यहाँ से एक्टिवेट हो चुका है, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आप भी अपने एटीएम कार्ड को एक्टिवेट कर सकते हैं। तो दोस्तों अगला वीडियो में आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप जो है एम पिन को आप यहाँ पर बना सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी आपका एटीएम का पिन बनाना होता है, एटीएम जाके बनाते हैं, तो यहाँ पर दोस्तों mobile se जो है आप इस पिन को बना सकते हैं। तो नेक्स्ट वीडियो में फ्रेंड्स मैं आपको बताऊँगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, बाय बाय।